आज Haldwani की रहने वाली Rewati Kandpal की कहानी चारों तरफ गूंज रही है। जी हां, रेवती के एक छोटे से प्रयास ने जहां समाज में बड़ा बदलाव लाना शुरू कर दिया है, तो वहीं उनका नजरिया और भी बड़ा होता जा रहा है। सार्वजनिक जगहों पर कूड़ा फेंकने के प्रति लोगों को जागरूक करने की उनकी मुहिम अब शहर से गांव की ओर रुख करने लगी है। पचपन साल की Rewati Kandpal पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन पर्यावरण और समाज के प्रति उनकी जिम्मेदारियां क्या हैं, इसको भली भांति समझती हैं।
जागरूकता की कमी के कारण लोग अक्सर कूड़ा वही ला के गेट के पास डाल देना और हर गली मोहल्ले में आप कूड़े के ही ढेर देखेंगे, कूड़े के ही पर्वत देखेंगे। और मेरी गली में तो खासकर विकास नगर सेक्टर टू में जहाँ हम रहते हैं, दस ट्रक कूड़े का पर्वत था, जहाँ आए दिन एक हज़ार परिवार रोजाना उसमें खुले में कूड़ा डालता था। तो उस कारण जीना मुहाल हो गया, गली से निकलना आर पार मुश्किल हो जाया करता था। सामने मलिन बस्ती में एक गरीब परिवार के तीन लोग पी लिया और दमा, तो फिर इसके लिए हमने बीड़ा उठाया। सारे ये मोहल्ले के सहयोगियों ने मेरा बहुत सहयोग किया, बाकी ये जो भी टीम है जुड़ती गई बाद में। तो फिर इसका सारे नेताओं के पास, प्रधान से लेकर अधिकारियों के दफ्तरों को चक्कर काटे, कोई मदद करे, सबने हाथ खड़े कर दिए। फिर इसके लिए हमने खुद बीड़ा उठाया।
स्थानीय जनता भी रेवती की इस पहल को सराह रही है। कूड़े के प्रति चलाए जा रहे इस अभियान से गांव में एक नया बदलाव सा आ गया है। ग्रामीण लोग रेवती की इस पहल को कूड़ा क्रांति का नाम दे रहे हैं। रेवती और उनकी टीम अब तक सात गांव के ग्यारह हजार परिवारों तक अपने पर्यावरण विकास अभियान के जरिए पहुंच चुकी है और लोगों को लगातार सफाई का संदेश दे रही है, जिससे बदलाव भी दिखने लगा है। Punjab Kesari Tv के लिए Haldwani से ताराचंद जोशी की रिपोर्ट।